और एक चीज जो बहुत इंपोर्टेंट है आपको पता है एक पाखंड इनका अभी तूट गया फिर से तूट गया बार बार तूटता हर बार ही होता है जब कहने के हैं इनका पाखंड हर बार हर बार ही एक्सपोज होते हैं वो क्या है रेप मुर्डर अपको आपको आपको और शेडूल कास्त का यह कहना है पर जय भीम जय मीम जैसा कुछ था यह वही मुसल्मान है जो बार बार कहते हैं कि गोड़ियो कंदूयों करते हैं हर जगह इन यह साथ खड़े होना चाहिए और तादाद देखिए 1627 यह नंबर इतना कैसे वड़े गया इस पर किछे ने विशार किया है अब तो आखें खोल लो बेवबूफ हूँ नमस्का दोस्तों में प्यूचा आप देखने कुछ नार भारत अब इसका मैं प्रामिस किया था कि मैं इस पुंद्धे को दबने नहीं देना चाहता हूं और इस बात में मैंने लाइफ किया था कि बंगाल में जो हो रहा है जो मम्ता दीदी के चुनाओं जीतने के बाद जो अभी तक हो रही है इसकी रिस्पॉंसबिलिटी प्लाइट से बात है स्टेट के सीम को होनी चाहिए और उनको पूरी रिस्पॉंसबिलिटी लेते हुए सीचुशन को कंट्रोल करना चाहिए सुधारना चाहिए जो लोग बंगाल चोड़ के पहें हैं उस डर से उस दुख म में उनको वापस बुलाना चाहिए और ऐसा दुबारा नहीं होगा इसका आस्वासन देना चाहिए बजाए इसके मैडम ने इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं जाहिर किया है क्या है पूरी बात मैंने लाइव में अर्ड़ी की हुई है लेकिन क्योंकि वो लाइव पचास मिन इस डर से अपने इलाकें को छोड़ के चले आते हैं पूरा बंगाल चोड़े जाते हैं और उधम हख हैं लगबग हर ट्वीट में उस दिन के बाद से हर ट्वीट में लगबग एक बार यह बात गही जा रही है कि जो वाइलेंस हो रहा है उसको पंटोल में किया जाए और सेंटर और से दोनों को टैक कर रहा है और उनके द्वारा कुछ फोटो आई है मेरे सामने उनके उफिशिल ट्वीटर हैंडल से मैं आपको दिखाना जाता हूं यह सोलोवाई का ट्वीट है कि नंदिग्राम हो गए उन्हें क्या क्या देखा और वहां के हिंदू जो है जो जा रहे हैं वो लिख क्या लिख रहे हैं ममता स्टॉप हिंदू किलिंग कश्मीर का छोटा सा एक मिनी रूप है और भी बड़ा रूप भी आपको देखने को मिल सकता अगर आपने इसके उपर प्रतिक्रिया नहीं की यह सथ प्रतिक्रत एक रिलीजियस बैटल है वरना वीडियो बनाने वाले जो लोग मार पीट कर कैеро मतल मतल लोग पिट के भाग रहे हैं वो विडियो बनाके यह रहा है कि हमें हिंदू होने के वैसे मारा जा रहा है जुन के रहे वियूमे मिसल्माट मुठार्फ होटा गूंतल कि मौनगाल की की हम्नें कर देती हैं मुसल्मानों को तकलीफ हो रही है ये वगिरेह बहुत शौक है उनकी बधाई लेने का बहुत शौक है और उर्यूंकी बधाई पेघ इसमये में बाते अम्हें रहितTo जैसे रावलगांदी की बधाई में देटे हैं मैंट चाह्ट जी क्या और सौनली डिफीटिंगळसा रिपिटेंसरे मातनी में Millicol दन्यवाद देते हुए कि people of Bengal have paved the way for the rest of the country BJP's politics of hatred shall be booted out of India very soon अगर इसका मैं sarcastic जैसा टायर वे में अगर मैं आपको कुछ कहूं कि people of Bengal paved the way for the rest of the country इसका क्या मतलब है बंगाल में जो प्रदर्सन हो रहा है जो दिखावा चल रहा है बंगाल में जो दिर्श्ट्रे बंगाल के जो सामने आ रहे हैं कि हिंदुों को मार पीटे भगाया जारा सिर्फ इसलिए कि उन्होंने भाजपा को वोट दिया भाजपा तीन से सदात्तर हैं तो हापकी जो प्यारभरी पॉलिटिक्स है आपकी जो फूल बर्साने वाले पॉलिटिक्स है उसकी विए से तो पूरा पूरा एक वर्ग बहुत बड़ी तादाद में बंगाल चोड़के जा चुका है उसका क्या है हिट्रिट की पॉलिटिक्स तो उनकी बाद में जाएगी बाहर आपके बंगाल से आपके बंगाली बाहर जा रहे है उसका क्या है अगर मुंशल्मान होते हैं तो इतना रोना सुरू हो जाता है एक दो ट्वीट और लेके आयां मैं इनकी बधाईयों का मैंभुवा मुफ्ति हैं मैटम ये बधाई देती हैं कि बधाईयों मम्ता जी स्प्लेंडि विक्टरी के लिए कुडोश तो दवीपल फेस्ट मैंगौल फॉर एजेक्टिंग डिस्रॉप्टिव इन डिवाइजिव फोर्स डिस्रॉप्टिंग डिवाइजिव फोर्स थी ठीक है अब उसको तो रिजेक्ट कर दिया बंगाले लेकिन जो फूल बरसाने आले यो प्यार किया और जो यूनिफाइंग जो फोर्स को ले आई हैं बंगाल की जनता उसकी वज़ेसे बंगाली लोग तो घर चोड़के जा रहे हैं उसकी वज़ेसे तो जंगे हो रहे हैं इसम जाजर खबर जैसे मंतब हैं जी चुनाव जीतती हैं तो लिटेस्ट डिवलप्मेंट्स क्या है कि कुछ इलाकों के हिंदू बहत्त्याचार हो रहा है उनके घर चला जा रहा है उनको मार पीटके भगाया जा रहा है और वो बंगा चोड़के सामने चले गए हैं क्या डिव मिलेगी नहीं है लोग यूनिटी से वापस आते हैं यूनिटी दिखाते हैं चोड़के जाते हैं यह मम्तावेन जीते करें कि इनकी पॉलिटिक्स का क्या मतलब है और बंगाल वालों जो भी मुझे देख रहा है जिसके एक-एक वोट की वज़े से यह TMC पावर में आई है आपका भी उतना ही कॉंट्रिबूशन है आज की वंगाल की हालत के लिए इस बात का ध्यान की है और कल को बहुत जल्दी आपके दरवाज़े बी दस्तक देने वाली यह सिचुएशन है इसको आप नहीं नहीं होता दिया है अब मैडम क्या करते हैं कि नौ तारिक को शायद को भी गुरू रमिन्ना ताइगार ओन इस ओन शिक्तित वर्थ अनिवर्सरी में इस आइडियल्स एंड गाइडिंग फोर्स इन आवर इन आवर इन वर्थ अनिवर्सरी वहीं कॉंट्ररी में धंकर जी लिखते हैं अट्रिवू आर्ट्री आट्रिवू आपके नेशनल जाहिए देखा लेंग được ह हर जग है ये वेक्टी मेंशन कर रहा है कि वोर्लें से और ट्में लूंज इस्पर शूरूरी टुक और टेज आइग भिप्रस को पिसको प्टा में से वयर्थ डाउट अधिविन इस जींटा एंडा है वर्थ नॉलेज़ इस फुरी वर्ड नॉट विन ब्रोकन अप इंटु फ्रेंग्मेंट वर्ड नेरे डोमेंस्टिक वॉल और आप तब को पता होगी आप सबने स्कूल में पढ़ी हो और मैडम चाहते हैं कि यह इनकी आइडियन्स जों हमारे पूरे देश में सबके लोगों के बीच में आए और सबके अंदर रहे हैं और बंगाल में क्या फॉलो हो रहा है जिस धरती से यह महानपूरुष निकले थे जिनकी आइडियन्स वह चाहते हैं कि सबके पास नहीं जो मैंने लाइब में भी बात की थी यह व्यक्ति हैं आपको देख रहा होगा कि चालिस पीसफुल पीसफुल लोग कौन है सबको पता है इन्होंने अटैक किया बी जे वाइन सेक्रेटरी संभू संकर यह भी साउथ कुलकता की बात है पूरा परिवार्स हॉस्पिटल मेंडमिट है यह वीडियो आप देख सकते हैं टुटर पर जाके मिल जाएगा टुटर हैंडल भी से लिए मैंने कॉपी कर लिया है सुलदार एक की वीडियो है मतलब रुका नहीं है यह रुका नहीं है हैं अभी तो यह वो हैं जो रिपोर्ट हो चकी हैं यह वो हैं जो सोचयल मेडियो की पावर के से आपके सामने आ गए हैं जो नहीं नजरा रहा है वो कितना भयाव dois हो सकता है आप यह सोचें कितना खतरना बकूझ अ और क्या इनका पैटर्न कर आ जाते हैं यहां ने पहले क्या आजमाया उससे वो क्या बाद में नजर आएगा आप ही सोचे कि राजदेश के हर राज्य में जहां जहां ऐसे स्थिति उत्पन हो सकती है जहां जहां मुस्लिम अबादी जाता है जहां जहां वो सोचते हैं कि हम अपने वोट बैंग की बावर से सत्ता बदल सकते हैं नॉन बीजेपी फोर्स को खड़ा कर सकते हैं जो हमारी मनमानी करेंगी और जब वो जीतेंगी हम वहां की लिए रिस्ट ऑफ दे बॉपुलेशंग जो कि नॉन मुस्लिम है उसके साथ हम क्या करेंगे उसका एक्जामपल बंगाल में दे दिया है 1990 में कश्मीर में दे दिया था कि हैंा मैं जब आपकी अबादी बढ़ती एन आप क्या कर सकते हैं आपने बता दियता और यहां आप आप देखती है कि आपको सारि human rights से ही होते हैं वहां पर सारे सेजुनल झाहिए हो आपकर सारे inёр combustionば Deathूते हैं पर आपको एक नंबर की हीपोकरट पाखंडी इवलिश जितनी हो सके सुर्पनका ताड़का जितनी जितना मैं इनको इनके हर उस नाम से इनको बुला सकूंँ जो इनकी आज हरकते हैं गनाउड पे जिनकी वैसे बहुत वड़ी तादाद में हिंदूओं पर अत्याचार हुआ उनके घर पॉलिसीज की वज़े गाइडलाइंस की वज़े वह बहाना बना बना के लेकिन जब सीभी आई वाली बात आती तो मैडम कुछ चले जाती हैं अभी अपने वोट बैंक पर टैक नहीं करें हो सकता भविश्य में थोड़ा बहुत डाड़ नहीं कि क्यों कि यह कूंकि जब चुनाओं का समय आएगा तो हो सकता है कि जो लोग गए हैं उनको आप पताने के पोशिश करें कि फिर पॉलिटिक्स हो लेकिन इनकी अपीजिमेंट की पॉलिटिक्स की विए से मैं इस पर वीडियो बना रखी आप देखिएगा अगर आप नए हैं तो जरू सब्सक्राइ मत दीजिए लोगों के बीच में बाते करिए इसके इफन बट्स पूछिए मैडम से स्तीफा किसी ने अभी तक क्यों नहीं मांगा इस बात के मुझे जवाब चाहिए वो सारे लिबरल से कामरा ये स्वारा ये नसुरुद इंसा ये जितने भी हैं ये जावे रगदर ये अगर आपको और कश्मीर नहीं और 1990 वाल इस्तिति नहीं किसी और राज्य में किसी और इलाके में तो जड़ा सोच समझ के वोट दिया करें आवे इसमें आके नहीं अडेलोजी पर समझ आडेलाजी पर जाई एक ज़ा लिए किसके लिए क्या पहले मैं इतना घावा कर सकता हूं tys भाजपा बंगां में जो रहा है भाजपा कुछ नहीं कर रही है मुझे तो नजर नहीं आ रहा है बहुत लोग गो नजर नहीं आ R Heart बहुत लोग बुश्ते में हैं वो भाजपा का फॉल्ट हो सकता है लेकिन भाजपा की वज़े से जीजें हो जाएं यह मैं गारंटी का सकता हूं कि नहीं करेगी भाजपा खेरें इस वीडियो में इतना हैं फिर मिलते हैं अगले उनमें जैन और ने मात रहें